हेलो फ्रेंड्स, आप सभी का स्वागत है। फ्रेंड्स, आज हम सामाजिक विज्ञान का जो पेपर वायरल हुआ है इसका यहाँ पे पूरा हल देखेंगे। फ्रेंड्स, आपको मानचित्र वाले जितने भी सवाल हैं आपको मानचित्र पे स्पष्ट रूप से भर के दिखाएंगे कि आप मानचित्र वाले सवालों को बोर्ड के एग्जाम में कैसे हल करेंगे। ठीक है फ्रेंड्स, तो आप सभी का 3 मार्च को जो सामाजिक विज्ञान का पेपर है उसमें यही सभी सवाल पूछने वाले हैं। तो फ्रेंड्स, आपसे सिर्फ इतना निवेदन करते हैं कि आप वीडियो को लास्ट तक जरूर देखें, जिससे आप बोर्ड के एग्ज़ाम में आसानी से 70 में 70 पा सकें। चलिए फ्रेंड्स, वीडियो स्टार्ट करते हैं। तो फ्रेंड्स देखिए, यहाँ सामाजिक विज्ञान के पेपर है, आपका पूर्णांक 70 नंबर का है, जिसमें आपको 3 घंटा 15 मिनट का समय मिलेगा। आप सभी को इसके निर्देश जो दे दिया है आप सभी को पता है। तो चलिए सीधे आपको पूरे प्रश्न पत्र को दिखाते हैं और उसका हल भी बताते हैं। देखिए फ्रेंड्स, आप इसके निर्देश को पढ़ लीजिएगा और आपको निर्देश पता है सभी, ठीक है। अब देखिए फ्रेंड्स, यहाँ पे आपके सभी सवाल हैं। आपका खंड अ है जिसमें 20 बहुविकल्पीय प्रश्न रहेंगे और प्रत्येक प्रश्न आपके 1 नंबर के रहेंगे। ठीक है फ्रेंड्स, अब देखिए आपका पहला सवाल है कि फ्रांस में गणतंत्र की स्थापना किस वर्ष हुई थी। फ्रेंड्स, जिस प्रश्न का आंसर आपको पहले से आ रहा हो उसका आंसर आप कमेंट बॉक्स में ज़रूर लिखें। फ्रेंड्स देखिए, जब भी प्रश्न आप बहुविकल्पीय हल करते हैं तो आप इसके बहुविकल्पीय जो ऑप्शन होते हैं इसको आप ज़रूर पढ़ा करें। देखिए, जैसे फ्रांस में गणतंत्र की घोषणा किस वर्ष हुई थी, तो ऑप्शन है 1915 ईस्वी, 1930 ईस्वी, 1834 ईस्वी या 1871 ईस्वी। तो फ्रेंड्स, इस प्रश्न का सही जवाब होगा आपका चौथा नंबर का 1871 ईस्वी। तो फ्रांस में गणतंत्र की जो घोषणा हुई थी 1871 ईस्वी में हुई थी। ठीक है फ्रेंड्स, देखिए फ्रेंड्स, आपके सामने ये दूसरे नंबर का सवाल है कि देखिए क्या है, जब फ्रांस छींकता है तो बाकी यूरोप को सर्दी जुकाम हो जाती है, यह कथन किसका है। चलिए फ्रेंड्स, इसके ऑप्शन को देखते हैं। देखिए इसका ऑप्शन है मैटरनिक, काबूर, बिस्मार्क या मेटसिनी। तो फ्रेंड्स देखिए, इसका सही जवाब हो किसने कहा था, तो इसका सही जवाब होगा मैटरनिक ने कहा था। आपका प्रश्न नंबर 3 है, सविनय अवज्ञा आंदोलन कब चलाया गया था। ऑप्शन 1920 में, 1927 में, 1930 में या 1942 में। तो फ्रेंड्स देखिए, सविनय अवज्ञा आंदोलन आपका 1930 ईस्वी में चलाया गया था। तो इस प्रश्न का सही जवाब होगा आपका 1930। देखिए फ्रेंड्स, आपको महात्मा गांधी जी के द्वारा चलाए गए प्रमुख आंदोलन आपको बता देते हैं, इसको आप जरूर याद करके बोर्ड के एग्जाम में जाइएगा। देखिए महात्मा गांधी द्वारा चलाए गए प्रमुख आंदोलन, देखिए पहला आंदोलन महात्मा गांधी जी ने चंपारण सत्याग्रह बिहार में चलाया था। कब चलाया था? 1917 ईस्वी में। अहमदाबाद मिल दूसरा उन्होंने आंदोलन चलाया, कब चलाया? 1918 ईस्वी में। फिर इसके बाद आपका खेड़ा आंदोलन चलाया, कब?
1918 ईस्वी में। फिर आपका अगला आंदोलन आया असहयोग आंदोलन 1920 ईस्वी में चलाया चलाया गया था। अगला सविनय अवज्ञा आंदोलन कब? 1930 और भारत छोड़ो आंदोलन 1942 में। तो महात्मा गांधी जी के द्वारा चलाए गए प्रमुख आंदोलन आप जरूर याद करके जाएं फ्रेंड्स, ठीक है। अब देखिए फ्रेंड्स, आपके सामने अगला नंबर का सवाल है, चौथा नंबर का, कि चौरी चौरा कांड किस वर्ष घटित हुआ था। देखिए फ्रेंड्स, ये बहुत ज़्यादा प्रश्न पूछता है कि चौरी चौरा कांड किस वर्ष घटित हुआ था, 1920, 1927, 1930 या 1942। तो फ्रेंड्स इसका सही जवाब होगा 1922 ईस्वी, बाईस ईस्वी में, ठीक है। स्वरोदय उन्नीस सौ कब हुआ था? 1922 ईस्वी में चौरी चौरा कांड घटित हुआ था, ठीक है। तो इस प्रश्न का सही जवाब होगा चौथा नंबर का। आपके सामने अगला नंबर का है कि आर्थिक महामंदी का प्रारंभ किस वर्ष हुआ था। ऑप्शन 1919 में, 1924 ईस्वी, 1927 या 1929 ईस्वी। तो फ्रेंड्स देखिए, आर्थिक महामंदी जो हुआ था 1929 ईस्वी में हुआ था, ठीक। कब प्रारंभ हुआ था? 1929 ईस्वी में प्रारंभ हुआ था। आपका छठा नंबर का सवाल है, पर्वतों पर मृदा अपरदन का साधन है, ठीक है। किसके कारण, किसके कारण मृदा अपरदन पर्वतों पर होता है फ्रेंड्स? पवन के द्वारा, जल के द्वारा, हिमनदी के कारण, हिमनदी के कारण या पशु चरण के कारण। तो फ्रेंड्स छठवां नंबर का आपका सही जवाब होगा जल के द्वारा। तो पर्वतों पर जो मृदा अपरदन होता है किसके कारण होता है फ्रेंड्स? जल के द्वारा होता है। तो छठवां नंबर का आपका दूसरा वाला सही है। आपके सामने सातवां नंबर का सवाल है फ्रेंड्स, कपास की खेती के लिए कौन सी मिट्टी उपयुक्त होती है? आप ऑप्शन है लाल मिट्टी, काली मिट्टी, जलोढ़ मिट्टी या लेटराइट मिट्टी। तो फ्रेंड्स इसका आपका सही जवाब होगा कि कपास की खेती के लिए काली मिट्टी अधिक उपयुक्त होती है। देखिए फ्रेंड्स, इसके साथ में आप इस प्रश्न को जरूर याद रखिएगा, काली मिट्टी सबसे अधिक मात्रा में महाराष्ट्र में पाया जाता है और गुजरात में पाया जाता है। इसको भी आप साथ में जरूर याद रखिएगा कि काली मिट्टी कहाँ पे पाई जाती है, तो आपका पाया जाता है महाराष्ट्र और गुजरात में, ठीक है। देखिए आपके सामने आठवां नंबर का सवाल है कि टाइगर प्रोजेक्ट किस वर्ष आरंभ किया गया था। ऑप्शन 1970 ईस्वी में, 1972 ईस्वी में, 1973 ईस्वी में या 1975 ईस्वी में। तो फ्रेंड्स देखिए, टाइगर जो प्रोजेक्ट था आपका कब स्टार्ट किया गया था, तो 1973 ईस्वी में प्रारंभ किया गया था, ठीक है। कब आरंभ हुआ था? 1973 ईस्वी में। नौवां नंबर का सवाल है, भारत में विश्व का कितना प्रतिशत वर्षा होता है? ऑप्शन है चार प्रतिशत, छः प्रतिशत और आठ प्रतिशत या दस प्रतिशत। देखिए फ्रेंड्स, जो भारत में विश्व का देखा जाए तो चार प्रतिशत वर्षा होती है। तो इस प्रश्न का सही जवाब क्या होगा? चार प्रतिशत होगा, ठीक है फ्रेंड्स। आपके सामने दसवां नंबर का सवाल है कि टिहरी बांध परियोजना किस राज्य में है? ऑप्शन है पंजाब में, दूसरा है उत्तराखंड में, तीसरा है गुजरात में और चौथा है यूपी उत्तर प्रदेश में, ठीक है। देखिए फिर टिहरी बांध जो परियोजना है फ्रेंड्स आपका कहाँ पे? उत्तराखंड में है। तो इसका सही जवाब होगा आपका उत्तराखंड, ठीक है। अब चलिए अगले नंबर के सवाल को देखते हैं। अब ग्यारहवां नंबर का है, देखिए काला सोना किसे कहते हैं? ऑप्शन है लोहा को कहते हैं, कोयला को, कपास को या पेट्रोलियम पदार्थ को। देखिए फ्रेंड्स जो काला सोना है आपका, ये आपका पेट्रोलियम पदार्थ को कहा जाता है, इसको याद रखिएगा जरूर, ठीक है। काला सोना किसे कहा जाता है फ्रेंड्स? तो पेट्रोलियम पदार्थ को कहा जाता है। आपके सामने बारह नंबर का सवाल है कि बेल्जियम की राजधानी क्या है? ऑप्शन है बैंकॉक, दूसरा है पेरिस, तीसरा है ब्रुसेल्स और न्यूयॉर्क। तो फ्रेंड्स देखिए बे-, बेल्जियम की अब राजधानी जरूर याद रखिएगा। तो बेल्जियम की रा-, राजधानी क्या है? ब्रुसेल्स है, ठीक है। तो इसका सही जवाब क्या होगा? तीसरा नंबर का ऑप्शन सही होगा। देखिए आपका तेरहवां नंबर का है कि कौन सा संघीय राज्य नहीं है, ठीक है। आपको बताना है इसमें संघीय राज्य कौन सा नहीं है। ऑप्शन है बिहार, दिल्ली, उत्तर प्रदेश, गुजरात। तो देखिए फ्रेंड्स संघीय राज्य में आपके अट्ठाईस, कितने अट्ठाईस राज्य हैं इस समय। तो आपका बिहार क्या है? राज्य है। उत्तर प्रदेश क्या है? राज्य है। गुजरात क्या है? राज्य है। जबकि दिल्ली आपका क्या है? केंद्र शासित प्रदेश है। तो यहाँ पे पूछा है संघीय राज्य नहीं है, तो इसका सही जवाब कौन सा होगा? दूसरा वाला सही होगा। तो केंद्र संघीय राज्य कौन सा नहीं है? दिल्ली आपका संघीय राज्य नहीं है, केंद्र शासित प्रदेश है, ठीक है फ्रेंड्स, और भारत की राजधानी है। आपका अगला नंबर का सवाल है चौदह नंबर का कि शिक्षा किस सूची का विषय है? ऑप्शन है संघ सूची का, राज्य सूची का, समवर्ती सूची का और शिष्ट तक, ठीक है। देखिए फ्रेंड्स चौदह कौन सा है? चौदहवां का आपका सही जवाब होगा, ये समवर्ती सूची में शिक्षा को रखा गया है। तो शिक्षा किस सूची का विषय है फ्रेंड्स? तो आपका समवर्ती सूची का है, तो इसका सही जवाब होगा तीसरा का, तीसरा सही होगा, ठीक है। देखिए आपके सामने अगला नंबर का सवाल पंद्रहवां, भारत में संघीय राज्यों की संख्या है। वर्तमान में भारत में कितने संघीय राज्य हैं? ऑप्शन है पच्चीस, अट्ठाईस, तीस, उनतीस। देखिए फ्रेंड्स वर्तमान समय में संघीय राज्यों की संख्या अट्ठाईस है और केंद्र शासित प्रदेश की संख्या याद रखिएगा। देखिए इसको भी पूछता है केंद्र शासित प्रदेश, तो केंद्र शासित प्रदेश की संख्या कितना है फ्रेंड्स वर्तमान में? तो आपको वर्तमान में आठ केंद्र शासित प्रदेश है और अट्ठाईस क्या है आपके राज्य है, ठीक है। तो इस प्रश्न को जरूर याद रखिएगा। देखिए आपका सोलहवां नंबर का सवाल है, देश की अखंडता तथा एकता के लिए आवश्यक है। देश की अखंडता तथा एकता जो है इसके लिए क्या आवश्यक है? देखिए ऑप्शन है सत्ता की साझेदारी, सत्ता का विभाजन, राजतंत्र या इनमें से कोई नहीं। तो फ्रेंड्स इस प्रश्न का आपका सही जवाब होगा इनमें से कोई नहीं, ठीक है। इसका सही जवाब क्या होगा फ्रेंड्स? इनमें से कोई नहीं होगा। देखिए आपका अगला है सत्रह नंबर का सवाल, सुंदरवन राष्ट्रीय पार्क किस राज्य में है? ऑप्शन है असम, उड़ीसा, पश्चिम बंगाल या यूपी। तो फ्रेंड्स जो सुंदरवन राष्ट्रीय पार्क जो आपका स्थित है कहाँ पे? पश्चिम बंगाल में है। तो इसका सही जवाब क्या होगा? तीसरा, पश्चिम बंगाल। देखिए आपका अट्ठारह नंबर का है कि निम्न में से कौन सा देश विकसित है? ठीक है, जैसे भारत, ब्राजील, बांग्लादेश या फ्रांस। तो फ्रेंड्स देखिए विकसित देशों में देखा जाए तो आपका क्या है? फ्रांस विकसित देश है, अमेरिका क्या है? विकसित देश है। इसको आप याद रखिएगा। तो इसका सही जवाब क्या होगा? फ्रांस होगा। ठीक है, आपका भारत है विकासशील देश है ना, पूछेगा कि भारत कैसा देश है, विकासशील या विकसित, आप बोलेंगे विकासशील, इसको जरूर याद रखिएगा। ठीक है फ्रेंड्स, उन्नीस नंबर का सवाल है फ्रेंड्स कि निम्नलिखित में से किसे औसत आयु भी कहते हैं? ऑप्शन है कुल आय को, या राष्ट्रीय आय को, या प्रति व्यक्ति आय को, या इन सभी को। ठीक है, देखिए फ्रेंड्स औसत आय आपको राष्ट्रीय आय को कहते हैं। तो इस प्रश्न का आपका सही जवाब क्या होगा? दूसरा नंबर का सही होगा। राष्ट्रीय आय को हम क्या कहते हैं? औसत आय भी कहते हैं। ठीक है फ्रेंड्स, देखिए अब अगले नंबर के सवाल को देखते हैं। बीसवां नंबर का सवाल है कि भारत में मताधिकार की आयु कितना है? ठीक है, तो आपको बताना है कि जो मताधिकार है, मत देने का अधिकार है, भारत में कितने वर्ष के लोग मत देते हैं? तो आप सभी को पता है, ऑप्शन है पंद्रह वर्ष, अट्ठारह वर्ष, इक्कीस वर्ष या पंद्रह वर्ष। तो फ्रेंड्स इसका सही जवाब होगा अट्ठारह वर्ष। अट्ठारह वर्ष के लोग क्या देते हैं? अट्ठारह वर्ष अधिक जो जिसकी उम्र होती है वो मत देता है। ठीक है, अब देखिए फ्रेंड्स यहाँ से खंड ब स्टार्ट होता है, जिसमें लघु उत्तरी या वर्णनात्मक प्रश्न हो गए जो आपके कितने नंबर के आएंगे? पचास नंबर के रहेंगे। ठीक है, इसको आपको उत्तर पुस्तिका पर लिखना है। अब इन प्रश्नों को आप जरूर बोर्ड के एग्जाम में पढ़ के और याद करके जाइएगा। आपको मानचित्र वाले जितने भी सवाल है उसको भी आपको भर के दिखाएंगे। यहाँ प्रश्न बता देते हैं, आप प्रश्न का आंसर जरूर आप देख के बोर्ड के एग्जाम में जाइएगा। फ्रेंड्स यही प्रश्न आपके बोर्ड के एग्जाम में आने वाले हैं। देखिए पहला आपका रहेगा कि पूना पैक्ट पर किसके हस्ताक्षर हुए हैं, उनकी दो शर्तें लिखी। इस प्रश्न को आप जरूर बोर्ड के एग्जाम में पढ़ के जाइए फ्रेंड्स। ठीक है, इसको पढ़ के आप जरूर बोर्ड के एग्जाम में जाइएगा। दूसरा है चिपको आंदोलन क्या है, चिपको आंदोलन के बारे में आप पढ़ के जरूर जाइएगा। अगला आपका है कि संघवाद के तीन विशेषता आपको लिखना है। संघवाद क्या होता है इसके बारे में आप पढ़ के बोर्ड के एग्जाम में जरूर जाएं। अगला है कि संसाधन के तीन विशेषता, यानी संसाधन के बारे में आप बोर्ड के एग्जाम में पढ़ के जरूर जाएं। ठीक है, जितने प्रश्न आपको दीर्घ उत्तरीय बता रहे हैं फ्रेंड्स, इन प्रश्नों को आप बोर्ड के एग्जाम में जरूर पढ़ के जाइएगा। ठीक है, इन्हीं में से आपके बोर्ड के एग्जाम में प्रश्न आने वाले हैं। ठीक है, देखिए आपका अगला है कि चार प्रश्नों को उत्तर दीजिए। देखिए पहला है कि संघात्मक शासन एवं एकात्मक शासन में अंतर। ठीक है, इसको आप जरूर पढ़ लीजिएगा। आप संघात्मक शासन क्या होता है, एकात्मक शासन क्या होता है। अगला है भारत में सूती वस्त्र उद्योग पर उपनिवेशवाद का क्या प्रभाव पड़ा, इस सवाल को पढ़ के जाइएगा आप। अगला है कि जालियांवाला बाग हत्याकांड पर, देखिए फ्रेंड्स ये तो सबसे ज़्यादा आपके बोर्ड के एग्जाम में आता है। जालियांवाला बाग हत्याकांड पर एक टिप्पणी लिखी है, जालियांवाला बाग हत्याकांड से आप क्या समझते हैं, ऐसे आपको बोर्ड के एग्जाम में सवाल पूछता रहता है।
अगला है जैव विविधता क्या है, इस प्रश्न को आप पढ़ के जाइएगा। यह मानव जीवन के लिए क्यों महत्वपूर्ण है, ठीक है। अगला है बहुउद्देशीय नदी घाटी परियोजना के बारे में आपको पढ़ के जाना है कि इसके लाभ क्या है, हानि क्या है, ठीक है, इसका उपयोग क्यों किस लिए होता है। तो बहुउद्देशीय नदी घाटी परियोजना को आप पढ़ के बोर्ड के एग्जाम में जाइएगा, ठीक है। अब देखिए फ्रेंड्स आपका अगला है कि भारत में पाई जाने वाली मिट्टियों के नाम लिखें एवं जलोढ़ मृदा को, जलोढ़ मृदा आप जरूर पढ़ के जाइएगा फ्रेंड्स, यह आपके बोर्ड के एग्जाम में आता है। मिट्टी के प्रकार पढ़ लीजिएगा और जलोढ़ मृदा आप पढ़ के बोर्ड के एग्जाम में जरूर जाइएगा। अगला कि राष्ट्रीय आय वृद्धि हेतु प्रमुख उपायों को लिखिए। अब राष्ट्रीय आय क्या होता है, ठीक है, इसके लाभ हानि पढ़ लीजिएगा, इसको पढ़ के आप जरूर जाइएगा, ठीक है। प्रति व्यक्ति आय पढ़ लीजिएगा। यही सब प्रश्न जितने बता रहे हैं फ्रेंड्स, यही सब आपकी बोर्ड के एग्जाम में आने वाले हैं, ठीक है। तो इनको आप छोड़ के मत जाइएगा, सभी प्रश्नों को आप बोर्ड के एग्जाम में पढ़ के जरूर जाइएगा। अब देखिए फ्रेंड्स यहाँ पे मानचित्र वाले जितने भी प्रश्न हैं आपको मानचित्र पे हल करके बताते हैं कि आप मानचित्र बोर्ड के एग्जाम में कैसे हल करेंगे, ठीक है फ्रेंड्स। देखिए आपका क्या है कि निम्नलिखित स्थानों को भारत के रेखा मानचित्र में चिन्ह द्वारा नाम सहित दर्शाना है, ठीक है। देखिए आप जो प्रश्न यहाँ पे पूछ रहा है, देखिए पहला है कि वह स्थान जहां 1916 ईस्वी में भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस का अधिवेशन हुआ। अब फ्रेंड्स आपको पता होना चाहिए कि अधिवेशन 1916 में कहाँ हुआ था। तो फ्रेंड्स जो 1916 में भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस का अधिवेशन हुआ था कहाँ पे हुआ था, लखनऊ में। देखिए इसको याद रख लीजिएगा, आप मानचित्र पे देखिए लखनऊ भर के दिखाते हैं। अब देखिए फ्रेंड्स ये आपके सामने मानचित्र है, ठीक है। देखिए यहाँ पे ये आपका मानचित्र है और आपको लखनऊ भरना है, ठीक है। देखिए आपको क्या भरना है, लखनऊ। तो देखिए आपको पता है कि लखनऊ कहाँ पे, उत्तर प्रदेश में है। ये आपका उत्तर प्रदेश है। अभी तक फ्रेंड्स आप जो भारत के नक्शा में कहाँ पे कौन सा राज्य नहीं जानते हैं तो इसका प्लेलिस्ट में वीडियो है, जाके आप देख लीजिए कौन सा राज्य कहाँ पे है। ये आपका उत्तर प्रदेश है। उत्तर प्रदेश में ऐसे आप खींचिएगा, कहीं से खींच लीजिएगा, देखिए बीच से खींच लीजिएगा, और ये जो काला वाला भाग है यही आपका क्या है, लखनऊ है। तो यहाँ पे लिख लीजिएगा। देखिए कौथा का कैसे लिखना है बोर्ड के एग्जाम में, पहला है ना आपका, यहाँ पे लिखिएगा पहला तेईस लिखिएगा और तेईस का करके ऐसे पहला नंबर ऐसे कर लीजिएगा, इस तरह भर लीजिएगा और लिखिएगा इसके सामने लखनऊ। जैसे बता रहे हैं फ्रेंड्स उसी तरह बोर्ड के एग्जाम में कीजिएगा, आपका एक नंबर भी नहीं कटेगा, ठीक है। तो आपका कौन सा होगा, लखनऊ भर लिया स्पष्ट रूप से साफ सुथरा। अब देखिए अब अगला प्रश्न क्या है आपका, वह स्थान जहां जालियांवाला बाग हत्याकांड हुआ था। तो फ्रेंड्स कहाँ पे हुआ था, तो ये आप सभी को याद होगा कि अमृतसर में, ठीक है, अमृतसर। अब फ्रेंड्स अमृतसर आपको पता होना चाहिए होता, अमृतसर है कहाँ पे, तो आप सभी को पता है पंजाब में है। अब देखिए इसको मानचित्र पे दिखाना है, कैसे दिखाएंगे, देखिए आपका ये पंजाब है, ठीक है। अब पंजाब में ऐसे ले लीजिएगा, ऐसे दिखा लीजिएगा, ठीक। और देखिए चौथा का है तेईस का सेकेंड है, तो यहाँ पे लिखिएगा तेईस, ठीक है, इस तरह। और सेकंड इसको ब्लैक पेन से जिससे लिखना होगा लिख लीजिएगा, तेईस का सेकंड है। और यहाँ पे नाम लिख लीजिए, क्या लिखना है आपको, अमृतसर, अमृतसर। थोड़ा साफ सुथरा बोर्ड के एग्जाम में।
देखिए अमृतसर लिख लीजिएगा स्पष्ट रूप से, अमृतसर, ठीक, स्पष्ट लिखिएगा, ठीक है। अब देखिए फ्रेंड्स अगला है वह स्थान जहां गांधी ने अपना प्रथम सत्याग्रह आंदोलन चलाया था। प्रथम सत्याग्रह आंदोलन कहाँ पे चलाया था? तो ये इन्होंने चलाया था कहाँ पे? चंपारण, चंपारण, ठीक है। और महात्मा गांधी जी के द्वारा जितने भी आंदोलन फ्रेंड्स आपको बताएं उसको जरूर आप बोर्ड के एग्जाम में पढ़ के जाइएगा। अब पता होना चाहिए कि चंपारण है कहाँ पे, आपका चंपारण है बिहार में, ठीक है। अब देखिए इसको मानचित्र पे कैसे दिखाएंगे। देखिए फ्रेंड्स ये उत्तर प्रदेश, उत्तर प्रदेश के बगल में ये क्या है आपका बिहार है। अब बिहार में ऐसे कहीं से खींच लीजिए, बिहार में दिखाना चाहिए। अब तेईस नंबर का है ना, तेईस, तेईस इस तरह लिखिएगा। और ये तेईस का तीसरा सवाल है ना, तीस, तेईस का तीसरा, ठीक। और इसका सही जवाब क्या है आपका? चंपारण है, तो यहाँ पर लिखिए चंपारण, चंपारण, ठीक। इस तरह स्पष्ट रूप से बोर्ड के एग्जाम में भरना है फ्रेंड्स। अब देखिए अगला नंबर का है कि वह स्थान जहां उन्नीस सौ उनतीस का भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस का अधिवेशन हुआ था, कहाँ पे हुआ था फ्रेंड्स? तो ये हुआ था आपका लाहौर, लाहौर। अब देखिए फ्रेंड्स लाहौर है कहाँ पे, तो आपको लाहौर पता होगा पाकिस्तान में। तो देखिए फ्रेंड्स ये आपका नक्शा है और ये जो भाग है आपका पाकिस्तान है। यहाँ से पाकिस्तान में कहीं पे यहाँ पे दिखा लीजिएगा और इसको ऐसे खींचिएगा। और तेईस का कौन सा सही है, तेईस है और तेईस का चौथा नंबर का है, चौथा नंबर का, ठीक। लाहौर दिखाना तो यहाँ पे लाहौर लिख लीजिएगा, लाहौर, ठीक, लाहौर। स्पष्ट रूप से साफ सुथरा बोर्ड के एग्जाम में लिखिएगा फ्रेंड्स। अब देखिए फ्रेंड्स यहाँ पे अगला मानचित्र वाले सवाल को आपको बताते हैं कैसे बोर्ड के एग्जाम भरना है। देखिए अगला मानचित्र सवाल रहेगा, निर्देश दिए गए रेखा मानचित्र पर निम्नलिखित को दर्शाइए। आपको इस प्रकार देखिए, आपका पहला जैसे भारत की राजधानी को आपको इस प्रकार से दिखाना है, ऐसे करके दिखाना है, चिन्ह द्वारा नाम सहित दर्शाना है। तो देखिए फ्रेंड्स भारत की राजधानी कहाँ पे है, तो भारत की राजधानी आपका कहाँ पे है फ्रेंड्स, लख भारत की राजधानी दिल्ली है। कहाँ पे है फ्रेंड्स, दिल्ली, ठीक। अब देखिए फ्रेंड्स इसको मानचित्र पे दिखाना है, ठीक है। अब देखिए फ्रेंड्स ये आपका होता है हरियाणा, और हरियाणा में जो ये वाला भाग छोटा सा दिया रहेगा उसमें ना यही क्या हो जाएगा आपका दिल्ली है। तो दिल्ली को देखिए दिखाना है तो इससे खींचिएगा। और कौन से नंबर का प्रश्न है, चौबीस नंबर का पहला है, तो इस तरह आप चौबीस नंबर का पहला दिखा दीजिए। यहाँ पर लिखिए चौबीस, ट्वेंटी फोर, और ये पहला है ना, पहला। और यहाँ पे क्या है, दिल्ली है, तो यहाँ पे लिख लीजिए दिल्ली, ठीक। जैसे भर रहे फ्रेंड्स इसी तरह बोर्ड के एग्जाम में भरिएगा, ठीक है, हो गया। अब देखिए अगला नंबर का सवाल को देखते हैं। बंगाल की खाड़ी में गिरने वाली एक प्रमुख नदी चिन्ह द्वारा दिखाना है आपको। देखिए बंगाल की खाड़ी में आपका महानदी गिरता है, महानदी। इसके अलावा फ्रेंड्स आप सभी को पता होगा कि गंगा और ब्रह्मपुत्र का जो संगम होता है वो आके मिलके कहाँ गिरता है, पश्चिम बंगाल से होते हुए कहाँ पे गिरता है? बांग्लादेश से होते हुए बंगाल की खाड़ी में गिरता है। तो देखिए ये बंगाल की खाड़ी, इधर आपका क्या है, बंगाल की खाड़ी है, तो इसको लिखने की जरूरत नहीं है। आपको महानदी दिखाना है ना, तो महानदी कहाँ से निकल, उड़ीसा से होते हुए आती है। तो आप इस प्रकार से आपको चिन्ह दिया दे, दिया रहेगा। तो देखिए ये आपका क्या है, उड़ीसा, उड़ीसा से ऐसे करते हुए इस तरह चिन्ह दिखा दीजिएगा, उसमें दिया रहेगा कैसे चिन्ह दिखाना है। इस तरह दिखा के यहाँ पे चौथे का ये सही है आपका। देखिए चौबीस नंबर का दूसरा है ना, यहाँ पे लिखिए चौबीस नंबर, यहाँ पे चौबीस नंबर का दूसरा नंबर है ना, चौबीस का सेकेंड वाला है। और यहाँ पे क्या लिखेंगे, महानदी लिखेंगे। सिर्फ यहाँ महानदी ऐसे दिखा के महानदी लिखा दीजिए, महानदी, ठीक है, ये आपका आंसर हो जाएगा, ठीक है। अब देखिए अगला नंबर का सवाल है, किसी एक बंदरगाह को चिन्ह द्वारा दिखाना है। तो आप बंदरगाह का नाम याद रखिएगा, हल्दिया हो गया। इसके अलावा और बंदरगाह जैसे मुंबई है, मुंबई क्या है आपका बंदरगाह है, ठीक है, मुंबई वाला दिखा दीजिएगा, मुंबई वाला। अब मुंबई है कहाँ पे, महाराष्ट्र में। आप सभी को मानचित्र में याद होगा कि महाराष्ट्र है कहाँ। देखिए फ्रेंड्स ये क्या है आपका महाराष्ट्र है, ठीक है, मुंबई है, महाराष्ट्र है। और महाराष्ट्र में ये वाला भाग एकदम, ये जो तटरेखा है ना, यहीं पे आपको दिखाना है। देखिए ये मुंबई है, तो देखिए यहाँ पे ऐसे खींचिएगा, चौबीस का कौन सा सही है, इस तरह चौबीस लिखिएगा। आपका तीसरा प्रश्न कर रहा है ना, तीसरा वाला देखिए तीसरा है तो तीसरा नंबर डालिएगा, यहाँ पे तीसरा ब्लैक पेन से कर लीजिएगा। और कौन सा मुंबई है तो यहाँ पे मुंबई लिख लीजिएगा, मुंबई, ठीक है। तो इस प्रकार से बोर्ड के एग्जाम में लिखना है। देखिए अगला है कि काली मृदा वाले क्षेत्र या राज्य को चिन्ह द्वारा नाम सहित दर्शाना है। अब देखिए फ्रेंड्स जो काली मृदा अभी आप सभी को बताए हैं कि काली मृदा को कहाँ महाराष्ट्र में सबसे अधिक मात्रा में पाया जाता है। देखिए यहाँ पे लिखिएगा महाराष्ट्र, या इसके अलावा महाराष्ट्र नहीं याद है तो आप गुजरात याद रखिएगा, गुजरात में भी आपका पाया जाता है। तो चलिए यहाँ महाराष्ट्र को दिखाते हैं। देखिए फ्रेंड्स अभी आपको पता है ये क्या है आपका महाराष्ट्र, यहाँ से कहीं से उठाइएगा इसको और यहाँ से इस तरह करके, या यहीं पे लिख दीजिएगा महाराष्ट्र काली मृदा, ठीक है। यहाँ पे आपका कौन सा है चौबीस नंबर जरूर डालिएगा फ्रेंड्स, नंबर मत भूलिएगा। आपका कौन सा है यहाँ पे लिख दीजिएगा महारा काली मृदा, काली मृदा, काली मृदा क्वेश्चन में महाराष्ट्र लिख दीजिएगा, महाराष्ट्र, ठीक है, ठीक इस तरह लिख देंगे तो आपका पूरा का पूरा नंबर, एक नंबर भी नहीं कटेगा। अब देखिए फ्रेंड्स आपका लास्ट है कि उड़ीसा में स्थित प्रसिद्ध नदी घाटी परियोजना को चिन्ह द्वारा नाम सहित आपको दर्शाना है। अब आपको पता होना चाहिए कि जो उड़ीसा है उसमें नदी घाटी परियोजना कौन सा है, तो आपका उड़ीसा में आपका हीराकुंड बांध है, ठीक है, कौन सा हीरा कुंड बांध है। अब इसको दिखाना है, देखिए फ्रेंड्स कैसे दिखाएंगे, जितने प्रश्न बता रहे हैं इसको आप जरूर याद रखिएगा फ्रेंड्स। देखिए अभी उड़ीसा है ना, अब देखिए उड़ीसा है कहाँ पे, अब देखिए ये क्या है आपका उड़ीसा है। अब यहाँ पे आपको क्या दिखाना है, हीराकुंड बांध दिखाना है। तो देखिए उड़ीसा में कहीं पे ऐसे मान लीजिए यही भाग दिखा लीजिए, यहाँ यहाँ से कहीं से उठा के बस इसका तट रेखा पे ऐसे दिखा दीजिएगा। चलिए यही दिखा देते हैं, ठीक है। यहाँ पे ये चौबीस का कौन सा सही है, चौबीस का जो राज्य है फ्रेंड्स उसी में कहीं से हल्का सा निशान लगाते हुए खींच दीजिएगा, आपका पूरे का पूरा नंबर मिलेगा। ये आपका पांचवा है, ठीक है, देखिए पांचवा है, और यहाँ पे लिख दीजिएगा हीराकुंड बांध, हीराकुंड बांध, ठीक है, हीराकुंड बांध। तो फ्रेंड्स इस प्रकार से आपको सभी प्रश्न आपके बोर्ड के एग्जाम में आपको मानचित्र वाले जितने भी सवाल है आपको बताए हैं, तो इन सभी सवालों को आप जरूर एक दो बार वीडियो देख के और इसको हल करके आप बोर्ड के एग्जाम में जरूर जाइएगा। अब फ्रेंड्स यहाँ पे बता दें कि आपका नेक्स्ट वीडियो कुछ समय के बाद जो पेपर नेक्स्ट पेपर आपका है कुछ समय के बाद सामाजिक विज्ञान का अपलोड कर देंगे, उसको भी आप जरूर देख के बोर्ड के एग्जाम में जाइएगा, ठीक है फ्रेंड्स। तो फ्रेंड्स आपको ये वीडियो पसंद आए तो वीडियो को लाइक करें, चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करें।